अगर मानो डीएचएच के अंदर में kr$na होता ही नहीं तो डीएचएच आज की रेट में कैसा होता है, कभी इमेजिन करा इस चीज़? आज की रेट में हम lyrical hip hop, lyrical hip hop ऐसा है वैसा है, इन रैपर्स को जान रहे हैं, तो क्या कभी सोचा है कि यार अगर लिरिकल हिप हॉप इंडिया में शुरुआत करने वाला बंदा जिसे हम kr$na मानते हैं वो डीएचएच में है ही नहीं, एग्जिस्टेंस ही नहीं है उसकी, तो डीएचएच का फ्यूचर क्या होता, आज की डेट में डीएचएच कैसा होता? इसके ऊपर पे पूरी डेप्थ में बात करने वाले, वीडियो काफ़ी क्रेजी और अलग होने वाली है, तो एंड तक जरूर से देखना। अब देखो, अगर हमें ये डिकोड करना है कि kr$na के ना होने से क्या क्या चीज़ें होती, तो हमें ये डिकोड करना होगा सबसे पहले कि kr$na के होने से डीएचएच में क्या क्या चीज़ें हुई हैं अभी तक और क्या क्या चीज़ें डीएचएच में kr$na की वजह से आई हैं। तो देखो यार, जो भी नई डीएचएच ऑडियंस है तो उसको मैं थोड़ा सा ये कहूँगा कि सोच समझ के थोड़ा कमेंट करना, क्योंकि I think तुम्हारे पीओवीज बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो सकते हैं मेरी इन चीज़ों से जो मैं बताने वाला हूँ। तो अगर तुम एक ओल्ड डीएचएच ऑडियंस हो तो तुम्हें पता होगा कि डीएचएच में लिरिकल की अगर हम बात करें तो वहाँ पे kr$na का एक बहुत मेजर हिस्सा है, मेजर योगदान है इस चीज़ में। देखो, अगर तुम डीएचएच में से kr$na के एग्जिस्टेंस को हटाते हो तो सबसे पहले डीएचएच के अंदर में जो एक रैपर स्टार्टिंग से लिरिकल कर रहा था और लिरिकल का एक तरीके से ट्रेंड लेके आया था, उसको तुम कट ऑफ कर दो पूरा। तो तुम ये देख रहे हो कि आज की डेट में भी ज़्यादातर जो रैपर्स हैं वो कमर्शियल ही कर रहे हैं। आज की डेट में मैक्सिमम रैपर्स कमर्शियल पे फोकस करके बैठे हुए हैं और आज की डेट में कितने ही रैपर्स हैं जिनको ऐसा लग रहा है कि डीएचएच में लिरिकल की कोई वैल्यू नहीं है और आने वाले टाइम में उनको कोई फ्यूचर नहीं दिख रहा, क्योंकि एक उनका होता है ना एक रोल मॉडल टाइप का, वो भी बंदा है ही नहीं कोई। तो अगर तुम डीएचएच के अंदर में से kr$na को हटाते हो तो एक और जो सबसे बड़ी चीज़ वो होगी, वो होगी कलमकार के ऊपर पे इफेक्ट आना। तो कलमकार जो था तो उस टाइम पे तुम्हें पता होगा कि कलमकार में कहीं ना कहीं kr$na की हिस्सेदारी वगैरह है, एंड जब कलमकार बन रहा था तो उस टाइम पे kr$na से ही बातचीत चल रही थी इन चीज़ों के ऊपर पे। तो अगर kr$na नहीं है तो कलमकार के एग्जिस्टेंस पे भी थोड़ा सा आएगा कि यार कलमकार बनता या नहीं बनता, कि थोड़ा सेवेंटी थर्टी का रेशियो मेरे को लगता है कि सेवेंटी परसेंट बन जाता, थर्टी परसेंट नहीं बनता। उसी के साथ एक और अगर हम चीज़ देखें तो वो ये होती कि डीएचएच के अंदर में एक लेजेंडरी ट्रैक जो कि दो हज़ार ग्यारह के टाइम, I think दो हज़ार दस या ग्यारह के टाइम पे पूरे अपने इंडिया का और कहें तो पूरे डीएचएच का एक ऐसा पहला ट्रैक जो कि उस टाइम पे यूट्यूब पे सेकंड नंबर पे आता है ट्रेंडिंग में, कैसा मेरा देश, वो कभी बनता ही, मतलब समझ रहे हो ना, वो एक ऐसा लेजेंडरी ट्रैक बनता ही नहीं, ना कभी व्यंजन जैसा ट्रैक। अगर kr$na की एग्जिस्टेंस हटाए हम डीएचएच से तो एक और जो सबसे बड़ी चीज़ होती वो ये होती कि रफ्तार और kr$na की जो बॉन्डिंग हमें आज के डेट में जो डुओ देखने को मिलता है वो कभी नहीं होता। जो मुफड़ वर्सेस kr$na की कंट्रोवर्सी हुई थी जिस टाइम पे मुफड़ को भी लोगों ने जानना स्टार्ट करा था कि मुफड़ भी है, वो नहीं होता। मुफड़ को उतना तगड़ा एक्सपोजर जितना उस टाइम पे मिला था वो कभी मिलता ही नहीं, और आज की डेट में शायद से मुफड़ भी अंडररेटेड ही रहता।
KR$NA VS EMIWAY की कंट्रोवर्सी कभी हुई नहीं होती, और अगर वो कंट्रोवर्सी नहीं हुई थी तो आज की डेट में भी EMIWAY अपनी लेगेसी जैसे आज से चार साल पहले कैरी कर रहा था अभी भी वैसे ही कर रहा होता, जो कि EMIWAY के साइड से बेस्ट होता। और EMIWAY की टक्कर का बंदा उस टाइम पे, क्योंकि रफ्तार ने इग्नोर कर दिया था, तो वो उस टाइम पे kr$NA आता ही नहीं, तो kr$NA नहीं आता तो kr$NA के साथ बीफ नहीं होती, बीफ नहीं होती तो आज की डेट में kr$NA को उतना तगड़ा एक्सपोजर नहीं मिलता। और आज की डेट में जो लोग EMIWAY को भूलना स्टार्ट कर चुके हैं, जो 2017-18 में EMIWAY सुन के आज की डेट में kr$NA सुन रहे हैं, तो वो ऑडियंस का गैप कभी आता ही नहीं। मतलब लिटरली अगर हम एक रैपर को कट करते हैं ना डीएचएच से, तो मतलब इतना तगड़ा हमें गैप देखने को मिलता है ना। और एक जो होता ना जॉनरा लिरिकल हिप हॉप का, वो इतना तगड़ा, मतलब उसमें कहते हैं ना ड्रॉबैक देखने को मिलता, और ग्रोथ जो है ना बिल्कुल जो आज की डेट में है वो बिल्कुल नीचे डाउन देखने को मिलती। सिर्फ एक रैपर को हटाने से हमें दिख रही है। तो सोच सकते हो कि एक रैपर की कितनी तगड़ी एग्जिस्टेंस है डीएचएच के अंदर में। और काफ़ी सारे लोग ऐसा कमेंट करते हैं आज की डेट में वन अभी कूल बनने के लिए कि वो इस kr$NA यार, kr$NA को कौन सुनता है। हाँ, एंड में एक और चीज़, अगर kr$NA नहीं होता तो मैंने हिप हॉप सुनना स्टार्ट नहीं करा होता, और अगर मैंने हिप हॉप सुनना स्टार्ट नहीं करा होता तो तुमको ये चैनल कभी देखने को नहीं मिलता यार। तो मजाक मस्ती साइड में, कैसे लगी तुम्हारी वीडियो? बहुत डिफरेंट ट्राई करा मैंने, ठीक है। I don't think कि पूरे डीएचएच में ऐसी कोई वीडियो बनी है अभी तक में। तो कैसा लगा ये टॉपिक और कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके जरूर से बताना। इफ यार kr$NA फैन तो यार क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो, शेयर करो दोस्तों के साथ में, इंस्टा स्टोरीज पे लगाओ, हर जगह शेयर करो भाई, तुम्हें मेंशन बैक करूंगा, ठीक है। तो लगाओ दबा के शेयर करो इस वीडियो।